जब हम अपनी जन्मपत्री के अंदर देखते हैं तो दर्शकों हमारी पर्सनैलिटी पर प्रभाव डालती हैं दो बातें, और ये दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, जिसके अंतर्गत सबसे पहला होता है आपका जन्म का लग्न और दूसरी होती है आपकी जन्म की राशि। जन्म का लग्न और जन्म की राशि ज़रूरी नहीं है एक हो, ये भी ज़रूरी नहीं है दोनों अलग हो, लेकिन अगर अलग-अलग हुई तो उससे संबंधित हमारे व्यक्तित्व में बहुत सारी बातें उतार चढ़ाव के स्वरूप में आती हैं, क्योंकि जन्म का लगन अलग है, जन्म की राशि अलग है, तो यानी दो बातों का मिक्स इफेक्ट हमारी पर्सनैलिटी पर पड़ता है, जिसके कारण हम अपनी ज़िंदगी में डिसीजंस को लेके कुछ चीज़ें बहुत ही अलग अंदाज में सीखते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं कि अगर जन्म के समय आपकी जन्मपत्री में मिथुन लग्न है, लेकिन आपकी जन्म की राशि मिथुन नहीं है, आपकी जन्म की राशि है तुला, यानी अगर आपका मिथुन लग्न है और तुला राशि है तो आखिर व्यक्तित्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा, किस तरह की रुकावटें ज़िंदगी में ज़्यादा आने वाली हैं और किस तरह से उनसे बाहर आएं। दर्शकों, ऐसे ही अन्य लग्न और अन्य राशियों की मिक्स कॉम्बिनेशन की वीडियो है एक प्लेलिस्ट में, जो लग्न और राशि दोनों के प्रभाव को मिक्स होकर बताती है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देंगे, नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट में आके आराम से देखिए, आपको विस्तार से जानकारी मिलेगी। अभी तो इसकी बात करते हैं कि अगर मिथुन लग्न है और तुला राशि है तो क्या। मैं astrologer Shailesh Jain आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, अगर आपका मिथुन लग्न और तुला राशि है, इसका मतलब ज़िंदगी के बहुत ही शुरुआती दौर से हमेशा आपको एक चीज़ झेलनी पड़ेगी और वह होगा हमेशा ही दो राहों पर आकर खड़े हो जाना। आप कहेंगे आचार्य जी ये तो ज़िंदगी में सबके साथ ही लगा रहता है कि हमेशा ही एक डिसीज़न से पहले दो ऑप्शंस होते हैं। ज़रूरी नहीं है। कुछ लोग बिल्कुल सीधा-सीधा एक ही राह पर चलते रहते हैं, उसको अचीव करते हैं या उसमें फेलियर भी झेलते हैं तो भी फाइनली उसमें दोबारा मेहनत करते हैं और अचीव करते हैं। लेकिन आप ऐसा नहीं करेंगे। आप जब भी कोई डिसीजन लेने खड़े होंगे, चाहे बचपन हो, जवानी हो, मिडल एज हो या ओल्ड एज हो, हमेशा ही डबल ऑप्शन में फंस जाएंगे। दिमाग आपका भागता ही दो दिशाओं में है। इसी कारणवश इन दो बातों को कई बार साथ-साथ भी लेके चलना पड़ता है दर्शकों, क्योंकि तुला राशि भी तो है आपकी। इसके कारणवश बचपन में तो थोड़ा असंतुलन रहता है, कहने का मतलब ये रहा कि ये दोनों मिलकर बचपन में एक अजीब तरह का असंतुलन बना के चलते हैं, जिसके कारणवश आपको कई बार बहुत ज़्यादा अपने बचपन और यंग एज में मान सम्मान की हानि झेलनी पड़ती है। यानी मिथुन लग्न और तुला राशि वालों को बचपन में थोड़ी सी ज़्यादा ही बुराई मिल जाती है। ऐसी स्थितियों में कई बार उनके अपने जो सहयोग तो बहुत करना चाह रहे थे, लेकिन फिर भी उनके साथ आपका तालमेल नहीं बैठता। बहुत कम लोगों के साथ आपका तालमेल बैठता है, बहुत कम लोगों को आप पसंद करते हैं। घर परिवार में भी बहुत ही कम लोगों के साथ आप अपनी बातें कहते, सुनते या समझते हैं। परंतु इसका मतलब क्या यह रहा कि ज़िंदगी भर अकेलापन ही जीते रहोगे? ऐसा नहीं है दर्शकों, क्योंकि मिथुन लगन और तुला राशि वाला अकेला इतनी आसानी से नहीं रहता एक उम्र के बाद। कौन सी उम्र के बाद? देखिए, जब आप एक विद्यार्थी जीवन में होते हैं, यानी अपने स्कूल और कॉलेज में होते हैं, तो यह कॉम्बिनेशन आपको बहुत सारे लोगों से कनेक्ट करता है, बहुत सारे क्लब्स और एसोसिएशंस ज्वाइन कराता है, बहुत सारी एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में भी कई बार आप पार्ट लेते हैं, लेकिन फिर भी किसी के साथ बहुत ज़्यादा घनिष्ठता नहीं रखते। कुछ एक, दो या तीन के साथ घनिष्ठता रख ली तो ये बहुत बड़ा बात कर दी आपने। क्यों? क्योंकि अब आपको धीरे-धीरे ज़िंदगी में संतुलन आने लगा है। मैं जो असंतुलन की बात कर रहा था वो आपकी टीन एज तक कर रहा था, क्योंकि वहाँ तक आप समझ ही नहीं पाते लोगों को कि लोग कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। अब आपको समझ में आने लगा है कि सही मायने में लोग जो कहते हैं शायद करते ही नहीं हैं, या बहुत कुछ कहते हैं और करते कुछ भी नहीं हैं। इस तरह की बातें जो सामाजिक हो सकती हैं, सोशल एस्पेक्ट पे हो सकती हैं, ये आप जब विद्यार्थी जीवन में भी टीन एज को पार कर जाते हैं आपको समझ में आने लगती है, जिसके कारण अब ज़िंदगी में धीरे-धीरे संतुलन आने लगता है। अच्छा, अब मैं बात विद्यार्थी जीवन की कर रहा हूँ तो एक बात क्लियर करूँ आपको। मिथुन लग्न और तुला राशि होने के कारण आपकी कुंडली के अंदर एक इतना बेहतरीन योग है जिसके कारणवश अगर ज़िंदगी के बहुत जल्दी आप किसी की सलाह लेके करियर का चुनाव कर लो तो बहुत अच्छा ही रहेगा, नहीं तो वहाँ पर भी दो बातें होंगी। आपने सुना होगा ना ये बात, मुझे अभी भी क्लिक हुई कि एक व्यक्ति दूसरे से कह रहा था ये करोगे तो दो बातें होंगी, उसमें से एक चूज़ कर लो तो फिर कहेगा ये चूज़ करोगे तो दो बातें होंगी। समझिए आपकी ज़िंदगी में ऐसा ही होगा, आप कुछ भी करो दो बातें होंगी। तो इसलिए ये मैं कहना चाह रहा था कि फिर आपको करियर में भी दो बातें होंगी। आप हो सकता है जो पढ़ाई करें वो काम ना करें, और जो काम करें उसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ना लें, इसका मतलब ये रहा। क्यों? क्योंकि ज़िंदगी अब आपको आगे क्या बनाने जा रही है इस कॉम्बिनेशन में, सेल्फ मेड पर्सनैलिटी। सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन दर्शकों ये जो सेल्फ मेड पर्सनैलिटीज़ होती हैं ना, इन्होंने बहुत ज़्यादा जूते घिसे होते हैं, बहुत ज़्यादा एड़ियाँ घिसी होती हैं, अपनी जान तक दांव पे लगा दी होती है एक तरीके से देखा जाए तो, फिजिकली नहीं तो मेंटली, इमोशनली, फाइनेंशियली। आप तैयार हैं उसके लिए? अगर तैयार हो तो मिथुन लगन और तुला राशि आपको डेफिनेटली कुछ अचीव करवा के देगी। क्यों? क्योंकि इस कॉम्बिनेशन में अगर कोई चीज़ भरी हुई है तो वो है एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस। सुनने में शब्द बड़ा प्यारा लगता है, लेकिन एक बात बताओ, क्या एक्सपीरियंस हमेशा पॉजिटिव ही होंगे? किसे कहते हैं एक्सपीरियंस? किसे कहते हैं एक्सपीरियंस्ड पर्सन? एक वो व्यक्ति जो नॉलेज लेता रहता है, उसे अप्लाई करता रहता है और नॉलेज लेता है और अप्लाई करता है। लेकिन जब वो अप्लाई करता है ना, तो उसके पॉजिटिव नेगेटिव दोनों रिजल्ट उसके सामने आते हैं और वो नेगेटिव रिजल्ट को भी खुश होकर एक्सेप्ट करता है और फिर नॉलेज लेता है और फिर अप्लाई करता है, यानी एक्सपीरियंस। ऐसा होगा आपके साथ। और ये बात आपकी पर्सनल लाइफ के साथ साथ प्रोफेशनल लाइफ पर ज़्यादा प्रभाव देगी आपकी पर्सनैलिटी में। ये रुकावटें आपकी ज़िंदगी में बार बार आएंगी दर्शकों, जिसके कारण आपको फेलियर्स बहुत ज़्यादा झेलने पड़ेंगे। कई बार तो फाइनेंशियल लॉस भी कर बैठोगे आप बहुत तगड़ा। बताता हूँ क्या करना है उसके लिए, किस तरह से ध्यान रखें अपनी पर्सनैलिटी की सोच अंदाज के तरीके को, जो उस लॉस को कवर अप कर पाएँ या बचा पाएँ। पहले ये समझते हैं कि यानी ये जो दो बातें हैं ये कुंडली में आपको एक अच्छा अनुभवी व्यक्ति बनाती हैं, आपका मिथुन लगन और तुला राशि होने के कारण। यही वजह है दर्शकों कि आप यंग एज के लेटर ऑन यानी 25-26 के आसपास एक टारगेट तक पहुंच जाते हैं अपनी उम्र के कि अब हमें यही करना है और हम यही करेंगे। चाहे दो राहें आती रहें, दो बातें आती रहें, लेकिन उसमें चॉइसेस आप अपने उसी बेस के अनुसार लेंगे जब आपने डिसाइड कर लिया है। इसी तरह के अनुभव को लेते हुए दर्शकों, मिथुन लगन और तुला राशि वाले ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। और कभी-कभी मैंने देखा है कि जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन उन्होंने पहले ली पर काम उससे संबंधित नहीं किया, अब क्या करते हैं कि कहीं ना कहीं मिडल एज के आसपास एक न्यू क्वालिफिकेशन ले लेते हैं जिसका आधार होता है उनका वर्क एक्सपीरियंस। क्यों? क्योंकि उस वर्क एक्सपीरियंस के कारण अर्निंग तो हो रही होती है, लेकिन क्वालिफिकेशन उस फील्ड में ना होने के कारण कई बार बातें अटक रही होती हैं। तो यह काबिलियत होती है कि लेटर ऑन उसके बेस पर आप क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर रहे हैं। मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा था कि जो क्वालिफिकेशन ली थी उसके बेस पे काम नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ पर क्वालिफिकेशन आप इसलिए नहीं ले रहे कि अब हम क्वालिफाई होंगे तो देखते हैं ज़िंदगी में क्या करना। आपको पता है, आप एक्सपीरियंस के हिसाब से देख चुके हो कि ये क्वालिफिकेशन कर ली तो मेरी ऑर्गेनाइजेशन, मेरे काम धंधे में मुझे बहुत फ़ायदा होने वाला है, इसलिए आप उसको पूरा कर लेते हो। दर्शकों, एक बात रिपीट कर दूं, हो सकता है आपके किसी करीबी व्यक्ति का ये लगन ना हो, ये राशि ना हो, कोई और लगन या राशि का कॉम्बिनेशन लेके व्यक्ति बैठा हो। ऐसे व्यक्ति यानी अपने व्यक्तियों की कुंडलियाँ देखना चाहते हो ना, तो हमारी उस प्लेलिस्ट पर आइए जो लगन और राशि के कॉम्बिनेशंस की वीडियोस हैं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो दिया ही जाएगा, साथ के साथ चैनल पर आइए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और वीडियो ज़रूर लाइक कर दीजिए, क्योंकि वही तरीका है जिससे हमें पता लगता है कि आप हमें पसंद कर रहे हैं। कुछ नापसंद भी कर रहे हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के दे दीजिए, हमें ध्यान रहेगा, अगली वीडियोस में उस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखेंगे। अब दर्शकों एक और बात, मिथुन लग्न और तुला राशि वाला व्यक्ति जो होता है ना, उसकी एक और क्वालिटी होती है। वह क्वालिटी अनुभव के, एक्सपीरियंस के आधार पर बड़ी ज़बरदस्त होती चली जाती है, जिसे हम कहते हैं ना अपने हथियार को तराशना। बिल्कुल ऐसा ही होता है। बचपन में आप कुछ भी बोल देते थे, कहीं भी बोल देते थे, रुकते ही नहीं थे, कितना ही समझा लो, इस कारण पिटाई भी हो जाती थी कई बार। लेकिन धीरे धीरे मिथुन लगन और तुला राशि वाला व्यक्ति अपने बोलने की स्थिति में बड़ी ज़बरदस्त सटीकता लाता है, बड़ी ज़बरदस्त क्लैरिटी लाता है, बहुत तोल मोल के बोलता है, बहुत सोच समझ के बोलता है। दो बातें अभी भी होती रहती हैं, लेकिन फिर भी अब उसे कंट्रोल करना आ जाता है और यही वो क्वालिटी है जो आगे चल के उसके करियर में बहुत काम आती है। मैं तो कई बार आपसे कहता हूँ कि कुछ बातें ऐसी ध्यान रखिए अपने करियर में, जैसे कि पब्लिक से रिलेटेड काम करना हो, बोलने का काम करना हो, एजुकेशन फील्ड हो, मार्केटिंग का काम हो, कहीं ना कहीं ऐसी IT industry हो जिसमें आपको लोगों से डायरेक्ट डील करना हो, सिर्फ बैकएंड पे ही ना रहना हो। इसका मतलब ऐसी क्वालिटी मिथुन लगन और तुला राशि आपको देती है, जिसके कारण अब आप लोगों को कन्विंस कर लेंगे, लोगों से कनेक्ट हो जाएंगे, आप बहुत अच्छे रिलेशनशिप मैनेजर बन सकते हैं, किसी भी फील्ड में हो, ऐसी क्वालिटीज़ हैं आपके अंदर। रिलेशनशिप मैनेजर से एक बात याद आई दर्शकों, कई बार आप लोग अपने फाइनेंसेस का लॉस करते हैं। ये बात मुझे इसलिए याद आई क्योंकि बैंकों में रिलेशनशिप मैनेजर ज़्यादा ही आपको कांटेक्ट करते हैं। तो फाइनेंस का आप लॉस कैसे करते हैं? आप किसी एक जगह पर बहुत ज़्यादा इमोशनली डेडिकेटेड हो जाते हैं, वहाँ पर लॉजिकल एनालिसिस लगाना छोड़ देते हैं जो आपकी जबकि क्वालिटी है। मिथुन लगन के साथ तुला राशि की ये क्वालिटी है, हर चीज़ के पॉजिटिव नेगेटिव एंगल मिलते रहते हैं तो आप उन्हें समझते रहते हैं, लेकिन फाइनेंशियल एस्पेक्ट पे गड़बड़ कर बैठते हो। क्यों? क्योंकि इमोशनल होके सोचते हो, आर पार की लड़ाई लड़ते हैं। मत किया करो ऐसा। इस तरह की बातें जो होती हैं उसको हम स्पेकुलेशंस कहते हैं, अंदाजे लगाना कहते हैं, उम्मीदें बांधना कहते हैं, कैलकुलेशंस नहीं कहते हैं।
आपको कैलकुलेशन करनी है। इस तरह की बातें करोगे तो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल लॉस लोगे। कई बार बिना वजह इसी कारण कर्जा उठा के ज़िंदगी बिताते रहते हो, जबकि अच्छी खासी ज़िंदगी चल रही थी। इसलिए दर्शकों यही कहूँगा कि यह रुकावट जब भी आपकी ज़िंदगी में आती है तो कहीं ना कहीं इससे बाहर आने के लिए अब एटलीस्ट अपने मन को मना लो। अब दोबारा उसी दलदल से बाहर आने के लिए और उसमें धंसते मत चले जाओ। कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छी काबिलियत है चीज़ों को सीख कर आगे बढ़ने की। इसलिए एक बात कहूँगा, अगर अभी कोई फंसा नहीं हो ना इस परिस्थिति में, पर मन करता हो स्टॉक मार्केट में पैसा लगाने का, तो एक रास्ता है आपके पास। आप स्टॉक एक्सचेंज की नॉलेज लीजिए, एक्सपीरियंस लीजिए, क्वालिफिकेशन लीजिए, डिप्लोमा कीजिए, पढ़ाई कीजिए, वर्किंग एक्सपीरियंस लीजिए, फिर लगाइए ना पैसे को। कौन मना करता है? क्योंकि आपकी क्वालिटी क्या है, सीखो फिर करो, पढ़ो सिर्फ और फिर करो, ऐसा नहीं। सीखना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, इसलिए कह रहा हूँ मिथुन लगन और तुला राशि वालों मेरी इस बात का ध्यान रखना खास तौर पर। दर्शकों, बातें तो बहुत सारी होती हैं किसी भी विषय पर, फिर भी अगर आप कुछ और बातें जानना चाहते हैं तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि हमारी दो प्लेलिस्ट अलग-अलग हैं। एक प्लेलिस्ट है सिर्फ लगन से संबंधित और एक प्लेलिस्ट है सिर्फ जन्म राशि से संबंधित। उन प्लेलिस्ट पे भी आ सकते हैं, उसमें भी अपनी वीडियो को देख के और इलेबोरेटेडली चेक कर सकते हैं। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।